19 अप्रेल को देश में पहले चरण की 102 सीटों पर वोटिंग होगी इस बार आपका वोट तै करेगा कि भारत का समविधान बचेगा या नहीं आपका वोट तै करेगा कि देश से महंगाई और वेरोजगारी खत्म होगी या नहीं ये समविधान और लोगतंत्र को बचाने की आखरी लड़ाई है अगर आप युवा हैं तो आपके लिए कॉंग्रेस ने कई बड़े ऐलान किये सरकार बनते ही 30 लाख युवाओं को सरकारी नौकरी मिलेगी अगर आपके पास जिगरी या डिपलोमा है तो अपरेंटर्शिप के जरीए आपको हर महीने साड़े आठ हजार रुपए यानि की साल में एक लाख रुपए मिलेंगे पेपर लीक से मुक्ती के लिए कड़े कानून बनाई जाएंगे अगर आप स्टार्ट अप करना चाहते हैं तो कॉंग्रिस ने आपके लिए पांच हजार करोड का फंड बनाया है अगर आप महीला हैं तो आपको सालाना एक लाख रुपए मिलेंगे आपकी बेटियों को सरकारी नौकरियों में आधा यानि की 50 प्रतिशत रिजर्वेशन मिलेगा अंगन बारी और मिड़े मील बनाने वाली महीलाओं की सैलरी डबल कर दी जाएगी देश भर में महीला सरकारी हॉस्टल की संख्या दो गुनी की जाएगी अगर आप किसान हैं तो आपको MSP पर कानूनी दरजा मिलेगा आपका कर्ज माफ किया जाएगा अगर आपकी फसल को नुकसान हुआ तो 30 दिनों के अंदर आपके बैंक खाते में सीधे पैसे ट्रांसफर किये जाएगे खेती में इस्तमाल होने वाले सामान को GST से मुक्त किया जाएगा अगर आप श्रमिक हैं, मजदूर हैं तो कॉंग्रेस सरकार में आपको हर दिन 400 रुपे मजदूरी मिलेगी आपके सुरक्षा के लिए स्वास्त अधिकार कानून बनाया जाएगा अगर आप अन ओर्गनाइजड सेक्टर में काम करते हैं तो आपके लिए जीवन बीमा और दुरगटना बीमा का प्रावधान किया जाएगा फर्क बिल्कुल साफ है, अगर आप कॉंग्रेस को चुनेंगे तो देश में महंगाई, बेरोजगारी और गरीबी कम होगी, कोई भूखा नहीं सोएगा, किसी को पिछडा कहकर मुह पर पेशाब नहीं किया जाएगा फिर कभी भी धर्म के नाम पर नफरती राजनीती नहीं होगी देश की फिजाओं में महबबत ही महबबत होगी अपने वोट का सही इस्तेमाल करें, न्याय को चुने, कॉंग्रेस को चुने पड़ी से बड़ी खबर क्राइम से लेकर राजनीती तक किस नेता ने पांच साल में क्या काम कराया